कि यारे बच्चों कैसे हैं आप स्वागत है आपका अपना यूटूब चैनल एटू जेड कलासेट में आज मैं आप लोग को कलास 10 में अस्टाइटिक चेप्टर का बर्णन करने जा रहे हैं जो कि मैट में बहुत ही मात्फुन चेप्टर है कलास 10 के एकजाम के लिए आप यहार बोर्ड का तयारी कर रहे हैं या CVAC या किसी भी बोर्ड का UP बोर्ड कलास 10 में है तो आपके लिए यह बहुत ही महत्पुन टौपिक है तो हम लोग चेप्टर क्या देखने जा रहा है एस्टैटिकस इसका हिंदी हम लोग क्या देखते हैं सांगशी की तो आप टेक्स में हम लोग माध्य के बारे में आप सबसे पहले हम जैद रहे हैं सबसे पहला हम लोग उट्रोडक्शन देखते हैं। पी 시청 में आपिमिपी ? In rememberedow संख्या को langym का अध्यान क सज़ावत के लिए अस्टेटिक चेप्टर जिक युख है। जिसे हम लोग उपयोग करते हैं। जिसे आप लोग बैंक में जाते हैं, तो बहुत सारे आदमी का डाता राता है, मलग खाता खुलवाते हैं, तो बहुत सारे आदमी का डाता राता है, तो उसको अस्टोर किया जाता है, सांखिकी में, या आप लोग किसी भी केडमीशन वगेरा कोचिंग इंटिचूड में होत तो ब्याख्या करने के लिए हम लोग aesthetic chapter में देखते हैं तो introduction हम लोग क्या देखे कि divine परकार के data के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे मलब आकड़ा दिया हुआ रहे है 2-4-5 इस तरह से बहुत सारे आकड़ा रहेगा तो उसके बारे में aesthetics में हम लोग अध्यान करते हैं अब इसका हम लोग definition देखते हैं कि aesthetic का definition क्या हुआ है definition मलब इसका परिमासा देखेंगे D.E.F. आपका पावर यहन देखे हैं इस तरह काड़ में definition लिखा जाता है तो हम लोग definition देखते हैं कि statis का definition क्या हुदा कर आप लोग को हिंदी में भी और इंउंग्लिष में दोनों में पढ़ाया जाridhar दोनों माध्यम में आप हिंदी मेडियम के student है तो भी आसानी से समझ सकте हैं इंटी मेडियम के student है तो भी असानी से आपको समझ में आएगा दोनों रूप में आप लोग को definition बगेरा जो भी concept रहेगा Hindi English दोनों भरजन में बतलाए लाएगा तो आप लोग दोनों तरह के English medium, Hindi medium दोरों तरह के बच्चे हमारे वीडियो को अंत तक देखे सही से आपको concept लेना है aesthetics का वीडियो के अंत तक बने रहे इससे आपको संपुल जानकारी मिलेगा तक definition क्या होता है? aesthetics का तो aesthetics क्या है? aesthetics के बारे हम लोग देखते रहे तक that branch of that branch of science यह क्या एक science का branch है? तुर साइन्स का टाइप है that branch of science in which we learn in which we learn about about the collection क्या हम लोग रहे हैं? the collection classification क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन observation तुर लोग क्या है देखे? collection देखे classification देखे observation देखे representation representation of data तुर हम लोग data का representation observation classification collection के बारे में जिस science के ब्रांच में पढ़ते हैं उससे हम लोग क्या बोलते हैं? aesthetics बोलते हैं अब साइन्स in which we learn about तो क्या किसके बारे में लोग पढ़ेंगे? data का collection करने के लिए data का classification करने के लिए data का observation के लिए और representation के लिए तुर इजिकाल्ड aesthetics करने के लिए आज statics का definition हम लोग देखें विजिसमें data का collection classification observation and representation क्या काते हैं . हिंदी में हम लोग क्या देखेंगे कि aesthetics का तो सांखी की विज्ञान की वास आखा है हिंदी में क्या देखेंगे इसका definition सांखी की बिज्ञान की ग्वा साखा है जिसमें जिसमें आकलो का एकत्री करन एकत्री करन मलब जमा करना कामा वर्गी करन वर्गी करन मतलब बातना डिस्टिब्यूट करना वर्गी करन उसके बाद प्रस्तूती करन प्रस्तूत करना मतलब रिपर्जेंट्रेसन मतलब उसको सदाना प्रस्तूती करन कामा विसलेसन एवाम व्याख्या किया जाता है ब्याक्यां की जाती है तो अस्टेटिक्स में हम लोग क्या देखे सांखी की का इपनी सांखी की विग्ञान की वह साखा तो कैसा साखा तो जिसमें हम लोग आप लोग का एक अत्री करन जमा करते हैं बंदी करन कलासिफाइड करते हैं परस्तूर्थी करन जिसले सने वह ब्या एकत्र किया जाता है तो पॉइंट हम लोग क्या देखेंगे इन अस्टाइटिक से इन अस्टाइटिक से दा डा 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 अर कलेक्टेड डा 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 अर कलेक्टेड और तो क्या लीतान कॉस्ट करते हैं इस हेंटी में क्या दिखेंगे इसी पॉइंट को कि सांखीकी में आकड़ा का विशेश उद्देश के लिए एकरत्र किया जाता है तो हम लोग ये पॉइंट देखें कि ASTATICS का इंट्रोडक्शन ये हम लोग अभी पढ़ रहे हैं ASTATICS का इंट्रोडक्शन के बारे में अब हम लोग इन अस्टेक्टिक के अंदर हम लोग क्या-क्या अध्यान करेंगे उस टॉपिक को बतलाने जा रहे हैं कि अस्टेक्टिक के अंतरगात हम लोग किस पिस टॉपिक का ब्याक्या करेंगे तो अब मैं आप लोग को क्या बत लाने जा रहा हूं कि aesthetics के अंदर का अंतरगत क्या-क्या topic है तो there are following topic, there are following topic, there are following topic, learn in aesthetics. तो हम लोग learn क्या करेंगे, इन aesthetics में following topic को learn करेंगे, मतलब कि असान्खिकी में निम्निलिखित topic का अध्यान करते हैं, तो first topic क्या है, तो हम लोग मीम के बारे में पढ़ेंगे, मीम का ही दूसरा नाम है, arithmetic मीम. अर्थमेटिक मीन, तो मीन या इसी का दूसरा नाम अर्थमेटिक मीन, दो नाम से जाना जाता है, मीन या अर्थमेटिक मीन. माध के बारे में या समना अंतर माध के बारे में. ध्यान से समझेगा कि हम लोग topic क्या है, तो सबसे फ़ल topic हम लोग मीन या अर्थमेटिक मीन के बारे में हम लोग concept देखेंगे. सकेंड topic हम लोग इसमें क्या पढ़ेंगे, aesthetics में, तो mode के बारे में पढ़ेंगे. बाहुलक, बाहुलक का हम लोग concept के साथ अध्यान करेंगे. नेक्ष्ट topic इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं, तो medium के बारे में पढ़ेंगे. मीडियन का हिंदी आप लोग माध्यक जानते हैं, क्या जानते हैं? माध्यक या इसी का माधिका भी बोला जाता है. फोर्थ topic हम लोग ओगीब के बारे में पढ़ेंगे, जिसको हम लोग तोरन बोलते हैं. तो यहां पर फोर्थ topic देखें, फोर्थ topic देखें, mean, mode, median और ओगीब. तो यहां पर हम लोग यह क्या देख रहे हैं? यह सभी के सभी topic हम लोग aesthetics के अंतरगत लर्ण करते हैं. तो यह तीन topic जो है, mean, mode और median यह तीनो topic जो आता है, मुझा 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 Central Tendency Tendency यह तीनो Central Tendency को आता है Mean, Mode और Video तोरन जो हता है Central परविर्थी का नहीं हता है तो आप लोग के लिए यहाँ से एक महत्पुल्ड important question आता है क्या Class 10 के Exam में Final Exam में आता है कहँगा निमलिकित में काउन केंदरिये परविर्थी का नहीं है इंट्रीय पर्वित्तिका नहीं होता है, वागी क्या है मीन, मोड और मीडिया, यह 3 के 3 क्या होता है? Central Tendency में पर्वित्तिका होता है, तो हम लोग आप इस Topic में क्या देखे? Astatics का Introduction और Definition देखे, नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को मीन के बारे में देखेंगे कि mean का क्या होता है, definition क्या होता है, इसका किस परकार से हम लोग calculate करते हैं, मेन को निकालने का method होता है, तो mean के निकालने का लिए बहुत सब्सक्रा का method होता है, ungrouped data के लिए, group data में लोग आप बर्गी कृत आकड़ा के लिए, तो mean को समझने के लिए, हमारे next video को अबस देखें,